वेलकम तो दे यूट्यूब चैनल अफ टोटल में इंशॉरंस खरीदते टाइम कन्फ्यूस होना तो जायस है आज कल मार्केट में बहुत सारे ओप्शन्स और टिफरेंट टाइप्स के स्कीम्स इंट्रिडूस किये गए है हर कमपनी अपने स्कीम के बेनेफिट्स आपके सामने रखती है पर कोई उसके लिमिटेशन्स की बात नहीं करता लेकिन कोई भी स्कीम लेने से पहले आपको उसके सारे प्रोस और कौन्स की जानकारी होनी चाहिए एक इन्शोरेंस एडवाइजर को तरा-तरा की इन्शोरेंस प्लान्स और स्कीम्स के बारे में पूरी जानकारी होती है वो अपने आपको मार्केट में चलने वाले ट्रेंड्स के साथ अपटेटेड रखता है तभी तो वो बड़ी आसानी से अपने clients को सही insurance scheme suggest कर सकता है लोग तो कभी-कभी अपने needs के बारे में भी aware नहीं होते हैं तो कभी उन्हें इस बात का अन्दाजा नहीं होता कि कौन-कौन सी तरह के risk पे coverage पाया जा सकता है एक insurance advisor अपनी training और experience की मदद से पहले आपके risk को चानते हैं और आपके पास क्या coverage होना चाहिए ये समझते हैं फिर insurance से जोड़े हर एक छोटे aspect को analyze करके आपको सबसे suitable plan suggest करते हैं As customer हम सबसे सस्ता product लेना चाते हैं अब कपड़े खरीदते टाइम ये approach ठीक है पर insurance लेते टाइम ये approach काफी महेंगी साबित हो सकती है अब शर्मा जी का example ले लीजे शर्मा जी ने insurance policy चुनते समय सिर्फ price और coverage amount देखी जहां बाकी policy पांच लाग के coverage पर 3000 का premium ले रही थी वही उनकी policy बस 1500 का premium ले रही थी जल्द बाजी में उन्होंने वो policy ले ली पर claim करते समय उन्हें समझ में आया कि ये policy जादतर medical expenses cover नहीं करती इसलिए उन्हें आदे से जादा bill खुद ही भड़ना पड़ा insurance advisor आपको ऐसी scheme suggest कर सकता है जो सिर्फ किफाइती ही नहीं पर useful भी हो इससे आप सर्वत पढ़ने पर unnecessary expenses से बच सकते हैं एक advisor सारी companies की schemes अच्छे से review करके आपको सबसे affordable और suitable schemes के options देता है इस सबसे आप जान ही चुके होंगे कि insurance policy लेते समय सही advisor को consult करने के कई advantages होते हैं पर ये advantages सिर्फ policy लेने तक ही सीमित नहीं रहते ये advisor आपको claims पाने में, coverage बढ़ाने में और insurance से maximum benefit लेने में भी मदद करते हैं तो अब और सोचने में वक्त मद गवाईए जल्द से किसी अच्छे से financial advisor से संपर्क करके अपने financial decisions को आसान और बहतर बनाईए